अगर आप भी अपने फ्यूचर फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करना चाहते हैं तो SIP यानी सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान एक बहुत ही पॉपुलर और इफेक्टिव तरीका है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि SIP का अमाउंट और रिटर्न्स कैसे calculate किया जाता है? आज के इस वीडियो में हम इसी कैलकुलेशन के बारे में बात करेंगे ताकि आप भी अपनी इन्वेस्टमेंट को बेटर प्लान कर सकें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पहले थोड़ा SIP के बारे में जान लेते हैं। SIP एक इन्वेस्टमेंट मेथड है जिसमें आप हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट Mutual Fund में इन्वेस्ट करते हैं। यह आपको कंपाउंडिंग का बेनिफिट देता है। दोस्तों SIP एक ऐसा इन्वेस्टमेंट टूल है जो आपको रेगुलर इंटरवल पर फिक्स्ड अमाउंट इन्वेस्ट करने की सुविधा देता है, जिससे आप लॉन्ग टर्म गोल्स को अचीव कर सकते हैं। तो चलिए इसे calculate कैसे किया जाता है इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको SIP calculate करने के दो तरीके बताऊंगा। एक तो दोस्तों आप ऑनलाइन SIP calculator का यूज करके SIP calculate कर सकते हो। दोस्तों दूसरे तरीके में हम SIP फॉर्मूले का यूज करके पेन और कॉपी की मदद से SIP calculate करना सीखेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हम SIP calculator की मदद से SIP calculate करना सीखने वाले हैं। तो दोस्तों SIP calculator का यूज़ करने के लिए आपको गूगल पर आना है। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है SIP calculator. फिर दोस्तों आपको जो पहले नंबर की वेबसाइट देखने को मिलेगी इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने SIP calculator open हो जाएगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी मंथली इन्वेस्टमेंट डाल देना है, मतलब कि आप हर महीने SIP में कितना इन्वेस्ट करना चाहते हो, कितना अमाउंट आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। जैसे यहाँ पर मैं टू थाउजेंड रुपीज़ एंटर कर देता हूँ। फिर दोस्तों यहाँ पर नीचे बात कर लेते हैं एक्सपेक्टेड रिटर्न रेट। यहाँ पर दोस्तों आप जितना भी SIP से अपना जो रिटर्न एक्सपेक्ट करते हो यहाँ पर आपको डाल देना है। जैसे यहाँ पर थर्टी परसेंट एक्सपेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में नीचे बात करते हैं टाइम पीरियड की। दोस्तों टाइम पीरियड आपको यहाँ पर डाल देना है, जितना भी आप टाइम पीरियड डालना चाहते हो, फिफ्टीन ईयर, ट्वेंटी ईयर, जितना भी दोस्तों आप SIP करना चाहते हो, टेन ईयर के लिए करना चाहते हो या फिर वन ईयर के लिए करना चाहते हो, फाइव ईयर के लिए करना चाहते हो, दोस्तों यहाँ पर आपको अपना टाइम पीरियड सिलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर मैं डाल देता हूँ थ्री ईयर। यहाँ पर मैंने डाल दिया थ्री ईयर के लिए मैं SIP करना चाहता हूँ, टू थाउजेंड रुपीज़ हर मंथ यहाँ पर SIP में इन्वेस्ट करूँगा और जो मेरा रिटर्न रेट है यहाँ पर थर्टी परसेंट है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर बैक कर देना है और दोस्तों यहाँ पर नीचे देख सकते हो सब कुछ आपका जो है calculate होकर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो इन्वेस्टेड अमाउंट होगा मेरा सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज़, जो मेरा एस्टिमेटेड रिटर्न होगा यहाँ पर sixty thousand four hundred thirty four rupees और दोस्तों जो मेरा टोटल वैल्यू होगा एस्टिमेटेड अमाउंट और एस्टिमेटेड रिटर्न को मिलाकर eighty eight thousand four hundred thirty four rupees. दोस्तों अब यहाँ पर हम दूसरे तरीके से SIP calculate करना सीख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हम SIP के फॉर्मूले को देख लेते हैं। दोस्तों SIP का formula होता है M is equal to P into bracket में वन प्लस are की power n minus one upon में R into one plus R. दोस्तों आप इस फॉर्मूले का यूज़ करके SIP को calculate कर सकते हो अपनी पेन और कॉपी की मदद से। तो दोस्तों ये था SIP calculate करने का बेसिक प्रोसेस। दोस्तों ये कैलकुलेशन आपको अपने इन्वेस्टमेंट गोल और एक्सपेक्टेड रिटर्न्स को समझने में मदद करता है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।